गांटिनेट प्रच्छन है कि विदेग पर विचार किया जाए जो सदस्धे पक्ष में वह कहें जो सदस्धे इसके व्रोध में वह ना कहें मेरे विचार में दिन्हें हाँ वालों के पक्ष में हुआ हाँ वालों के पक्ष में हुआ विदेग पर विचार करने हे तो प्रस्ताव को सुकृत किया गया अब सभा विदेग पर खंडबार विचार करेगी After, After this सर अंटार्टिका एक वर्जिन लैंड है और वहाँ पर बर्फ ही बर्फ है और उसकी सत्य बहुत मोटी है उसके नीचे सारी चीजे हैं और वह वर्जिन कटारिजिरी में है मंत्री महोदे ने कहा कि कोई illegal mining ना हो उसके नीचे वर्जिन poly metallic nodules है कोबाल्ट है निकल है उसके साथ साथ गैस है उसके नजदीक ही नौर्वे है नौर्वे आज की डेट में सबसे जैदा oil बेचता है और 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 उसके अगल बगल से ये सारा तेल और गैस निकलती है क्रूड निकलता है उसकी सत्या के नीचे से ही निकल रहा है तो जब हमारे साइन्टिफिक ओर्गनाइजेशन इस पर रिसर्च करते हैं तो क्या इसका भी पता लगाते हैं कि जब इस इलाके से जब तेल और गैस निकाला जा रहा है तो उसका एफेक्ट अंटार्टिका के इस छेत्र में कितना पढ़ रहा है सिर्फ हम ग्लोबल वार्मी के तरफ ध्यान दे रहे हैं किन्तु नीचे से अगर गैस और ओयल निकाल लिया जाए तो वो सता जो है अंतता उसका फिलिंग अगर प्रॉपर नहीं हो तो वो सता बैटने लगती है तो हमें भविश्य के लिए अगर चिंता करनी है तो ये भी चिंता करनी है कि अगर वहाँ सबसाइड होने लगेगा बर्फ नीचे से निकल जाने के बाद क्योंकि सिस्मोलाजिक स्टैडीज में जो निकलती है कि कितने अर्थक्वेक हो रहे है तो सिर्फ हमारे प्रित्वी पर नहीं हमारे प्लेन एरिया में अर्थ पर नहीं होते समुंदर के अंदर भी होते है और उसी तरह अर्थक्वेक अंटार्टिका के नीचे भी होते है तो उन सारी चीजों को स्टैडी करके उनके protection के लिए अगर मैं समझता हूँ कि विश्योगरू बनके भारत एक अच्छा काम कर सकता है वैसे center वहाँ बनाने की जुरुरत है आप अनाधिकार अनुप्रवेश को रोकने के लिए एक समीती बनाये हैं बहुत अच्छी बात है कि इसमें कल को private operators और private players अगर जाने लग तो साइद उतना अंकुस नहीं लग सकेगा क्योंकि उसका commercial exploitation करने की बात ज्यादा बढ़ेगी इन चीजों को ध्यान में रखते हुए मैं चाहूंगा कि मंत्री महदे कोई हमें इस पर रोश्री डालेंगे महदे मैं आपके समक्षेक अबने पीडा रखना चाहता हूं नहीं पीडा नहीं है मैं container can respond on that after this but i need you to clarify something about my private वोग वोगोड वेडि़ एंवेडि फ्टॉजन निटी इंडिघ इन अन्ट रिव अग्णिट कर दो आप जी कोई अप यह आप यह इंड आप अप्टी अप्टी निटिए कर दो एंडिस्टर आप्यों अप्ट्रे मिनिटर अब आप यह उडियो इस दे सक्षिं To citizen of India, I can understand it, but it will also apply to citizen of any other country as well as any vessel or aircraft registered outside India. जो अब बोलें इस संचित में बुलिए अजैक जी मानिय हमारे विरिश्ट से अलू वालिया साहभ ने इस विशे के जानकार हुए हैं पूरा धिन करके इन्होंने अपनी बात रखिया और निका कहना ठीक है कि उसके आगे पीछे दूसरे देश भी हैं और उन्होंने भी अप ने वहां पर संस्थापित किये हुए हैं अब जैसे उधारन के तोर पर नौर्वे है तो नौर्वे केवल सो किलो मिटर दूर हमारी लबार्टरी जो हमारे संस्थान है उनका संस्थान भी है और ये ट्रीटी भी इसी लिए इसकी कल्पना की गई थी कि कोई भी देश इस प जोता इस बात को ले करके हो कुल मिलाकर वैसे एंटारिटर के साथ संबंदेत तीन ट्रीटियां हैं एक तो यही ट्रीटी है जिसके तहरे हम यह बिल ला रहे हैं दूसरा कर्वेंशन आफ एंटारिटर का मेरीन लिविंग रिसॉर्सिस के जो वहां पर दूसरे तरह के रिसॉ करना और तीसरा प्रोटोकॉल और एंवाइनमेंटल प्रोटेक्शन जिसकी और मानिय अहलुवालिया जी ने भी इशारा किया मुझे लग रहा है कि जो मानने सदस्चों ने इस विद्रेक पर अपने अपने संशोदन दिये हैं और इस मेंसे क्या रितेश जी अपना देशी यह है कि खंड दो से पांच विद्रेक क्या अंग मने जो तो से पांच विद्रेक क्या अंग मने श्री रितेश पांडे जी संचुन क्या बारा संशोदन मैं पेश करता हूं से पांडे द्वारा प्रस्तुत संशोदन अपनिया कि अब आरा को स्विकृP किया जाए जो आप Greno rained है जो संचुन के परोगं में और ना क्या अज ही है मेरे विजार में नावलों के पक्य Serieau प्रचने की खंड 6 सथावन विद्यका गंग मने जो सथे जिसके पुरोथ में वो ना कहें मेरे विचार में नहीं हां वालों के खंड 67 विद्यका गंग मने अब मंत्र जी प्रस्ताव करें कि विदेग को परित किया जाए पिकर सर, I move that the bill be passed प्रशन्याय की विदेग को पारित किया जाए जो सथत से इसके पक्ष में वहां कहें जो सथत से इसके वरोग्य में वह ना कहें मेरे विचार में देने हावालो के पक्ष में हुआ हावालो के पक्ष में हुआ प्रस्ताव सिक्र्थ हुआ और विजयकर बैठ जाए आपको पूरा अवसर दिया, ने अधिर जी कल केवल आपके उनलपसिती के कारण से उसका सम्मान करते हुए विजयकर आज विचार हुआ नो, आपको पूरा अवसर दिया गया, ना ने प्लीज, प्लीज, प्लीज सभागी कारवाई सुमबार तिनांग 25 जुलाई 2022 को दो पर दो बज़े तक निस्वित की जाती है झाल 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 झाल